Hello friends, happy Makar Sankranti. सबसे पहले आज संक्रांत है तो आपको संक्रांत की, मकर सक्रांति की बहुत बहुत बधाई। ईश्वर आपका जीवन खुशियों से भर दे और स्वीटनेस के साथ आपका हर पल, हर लम्हा गुजरे। तो दोस्तों, जैसे कि मैं बताता था कि नम्या magzine, नम्या फाउंडेशन एक ऑनलाइन कंपटीशन कराती है, जिसमें कि पूरे देश से, पूरे भारत से और शायद बाहर से भी ऑथर्स, राइटर्स उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और ये मेरी किस्मत है कि जो मैंने पहली रचना थी एन डब्ल्यू सी टेन में, उसको फर्स्ट प्राइज़ मिला था डोली शहीदों की। और दूसरा मेरा एन डब्ल्यू सी थर्टीन में मैंने पार्टिसिपेट किया, उसमें था एक फ़ौजी की मोहब्बत। दोनों ही देशभक्ति की रचनाएं थी। और नम्या magzine, नम्या फाउंडेशन को thanks दिल से मैं करता हूँ कि उन्होंने मेरे कलम की, मेरे शब्दों की कीमत को समझा और उनको सम्मान दिया। एक से बढ़कर एक काबिल ऑथर्स और राइटर्स के बीच में जब आपकी कलम, आपके शब्दों को सम्मान मिलता है तो उसकी खुशी शब्दों में बयान नहीं की जा सकती। आत्मिक शांति और आत्मिक खुशी मिलती है। और जब मैं YouTube चैनल पे वीडियो डालता था कि नम्या magzine या नम्या फाउंडेशन का नाम लेता था, तो बहुत से मेरे दोस्त कहते थे ये नम्या नम्या क्या है, ये नम्या नम्या। तो मैं नम्या magzine को दिखा देता हूँ, क्योंकि आज मकर संक्रांति के उपलक्ष्य में नम्या फाउंडेशन, नम्या magzine की तरफ से सुबह सुबह ही मुझे गिफ्ट मिल गया है और वो गिफ्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है नम्या magzine, नम्या फाउंडेशन की जो हार्ड कॉपी है वो आपको मैं दिखा रहा हूँ। और इसमें वो सारे राइटर्स जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया वो सारे राइटर्स भी हैं। एक से बढ़कर एक काबिल, एक से बढ़कर एक लायक राइटर्स इसमें मौजूद हैं। और ये थी मेरी पहली रचना डोली शहीदों की, जो कि एन डब्ल्यू सी टेन में पहले स्थान पर, प्रथम स्थान पर रही थी। और N W C thirteen, thirteen में एक फ़ौजी की मोहब्बत, ये प्रथम स्थान पर रही थी, विजयी रही थी आप लोगों की दुआ से, आशीर्वाद से। तो दोस्तों, दोनों ही केसों में आप देखोगे कि दोनों ही देशभक्ति की रचनाएं हैं और दोनों को ही प्रथम स्थान मिला है। इससे एक बात तो साबित हो जाती है कि कलम हो या बंदूक, देशभक्ति तो हम कैसे भी दिखा, कैसे, किसी भी रूप में दिखा सकते हैं। और जब कलम और बंदूक की जीत होती है, विजय होती है, तो एक अलग ही शांति, अलग ही खुशी मिलती है। उस खुशी को, उस शांति को हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते। और सारे दिग्गज, एक से बढ़कर एक राइटर, ऑथर्स इसमें शामिल हैं magzine के अंदर, एक से बढ़कर एक। मैं नम्या magzine को दुआ करता हूँ, दुआ करता हूँ उनके लिए कि वो सफलताओं की ऊंचाइयों को चूमें और सफलता उनके कदम कदम पर उनका साथ दे। Thanks a lot Namya magazine and Namya foundation.